Hi guys, welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके लिए कुछ ऐसे सात amazing Tips लेकर आई हूँ जो लाइफ में काफ़ी काम आने वाला है और बिल्कुल नया लाई हूँ और ना ही आप पहले कभी देखेंगे और ना ही कभी सुने होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो मेरा पहला टिप्स है गैस चूल्हे को लेकर है। तो देखिए, गैस को हम जब भी साफ़ करते हैं तो इस तरह से जब हम हाथ को अंदर डालते हैं तो ये क्या होता है, हाथ अंदर नहीं जाता है। और कई बार तो क्या होता है, गैस से हमें चोट भी लग जाती है। और जब हम इसे साफ़ करते हैं तो इस तरह से हमें गैस को उठाना पड़ता है, इधर उधर करना पड़ता है। तो इसमें जो गुटके लगे हुए रहते हैं वो प्लास्टिक का रहता है कई बार, और कई बार देखते हैं यहाँ पर चीनी मिट्टी का भी देता है। तो इस तरह से जब हम गैस को इधर उधर करते हैं तो यहाँ पर ला जो गुटका वो क्या आता है, फूट जाता है, टूट जाता है। तो यहाँ पर मैं ली हूँ इस तरह से प्लास्टिक का बोतल, ये बच्चे का जो दवाई वगैरह देते हैं वही वाला ये बोतल है। तो मैं यहाँ पे चार ली हूँ, एक पहले से मेरे यहाँ कटा हुआ है और इसको मैं क्या करेंगे, इस चाकू से हम इसको कट कर लेंगे। इसमें निशान लगा हुआ है जहाँ पर से देखिए मैं इसको कट कर ली हूँ। तो इस तरह से हमें क्या करना है, इसके अंदर हमें गुटके के नीचे इस तरह से लगा देना है। तो ये देखिए हम चारों में इस तरह से लगा दिए हैं, एक पहले से मेरे पास था और तीन मैं भी बनाई हूँ और इस तरह से काट लिए। अब हम जब क्लीन करेंगे इसको तो ये देखिए हाथ इसके अंदर बहुत आसानी से आ जाएगा और इससे क्या होगा, अच्छे से क्लीन भी हो जाएगा और हमें गैस को इधर उधर करना भी नहीं पड़ेगा। अगर हम इधर उधर गैस को करेंगे भी तो ये क्या होगा, इसके गुटके हैं जो बिल्कुल नहीं ये टूटेंगे और नहीं फूटेंगे। तो इस तरह से आप इसको बनाकर इसे यूज कर सकते हैं। आशा करते हैं ये टिप्स आप लोग को काफ़ी यूजफुल लगा होगा। तो मेरा अगला टिप्स है इस तरह को डब्बे को लेकर है। तो ये देखिए जूते का ही डब्बा है और हम कई ऐसे सामान मंगाते हैं उसमें इस तरह से हमें डब्बे मिलते हैं। तो हम इस तरह से अगर जूते को रखते हैं, चप्पल को भी रखते हैं तो इसमें मोस्टली एक ही जोड़ा आता है इसमें। तो हमें इस तरह से जूते को नहीं रखना है, आप चप्पल भी रख रहे हैं तो इस तरह से आप मत रखिए। इसको आप क्या कीजिए, इस तरह से हमें खड़ा करके इस तरह से इसमें रखना है। इस तरह से जब हम रखेंगे इसमें तो तीन या चार पाँच जितना बड़ा डब्बा रहेंगे उतना इसमें आ जाएंगे। तो इस तरह से देखिए हम इसमें चार जोड़ी रख दिए हैं। इस तरह से देखिए आप लोग को दिख रहा होगा इसमें चार जोड़ी बहुत आसानी से आ गया है। अब जहाँ पर यह स्टैंड है आपका चप्पल जूते रखने वाला, वहाँ पर रख दीजिए इससे। देखिए स्टैंड आजकल ये भरा हुआ है और सभी के पास क्या होता है, चार से पाँच जोड़ी तक तो ही रहते हैं चप्पल जूते। तो इस तरह से हमें जगह नहीं रहता तो इस तरह से आप बनाकर इसको रख सकते हैं और इसे निकालने में भी काफ़ी आसानी होता है। तो मेरा अगला टिप्स है प्याज को लेकर है। तो देखिए जब भी हम प्याज छीलते हैं तो आँख से आंसू आने ही लगते हैं। ज़्यादा प्याज छीलें या तो कम प्याज छीलें, लेकिन कई बार क्या होता है हमें ज़्यादा प्याज छीलना होता है तो काफ़ी मुश्किल लगता है, क्योंकि आँख से इतना आंसू आने लगता है कि हमें छीलने में काफ़ी मुश्किल होता है। तो अब जब भी प्याज छीलें ना तो उसके पहले आप क्या कीजिए, आपको लेना है यहाँ पर आधा नींबू। तो अभी मैं यहाँ पे आधा नींबू लेंगे और चाकू के ऊपर इस तरह से हमें क्या करना है, लगा देना है। अब जो बर्तन में आप प्याज को छील रहे हैं वो बर्तन में आप क्या कीजिए, इस तरह से लगा दीजिए।
लगाने के बाद आप प्याज छील के देखिए, आपके आँख से आंसू बिल्कुल नहीं आएंगे। अब मैं इस टिप्स को मैंने पहले इसको फॉलो की हूँ, उसके बाद आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस टिप्स को ना आप एक बार आजमा के ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये काफ़ी यूजफुल टिप्स है। अगर थोड़ा सा भी मेरा वीडियो पसंद आ रहा है ना तो लाइक और सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर कर दीजिएगा। तो मेरा अगला टिप्स है इस तरह को बरी को लेकर है। तो देखिए ये रेडीमेड बरी हो या तो दाल का जो घर में बनाते हैं वो बरी हो, इसमें क्या हो जाते हैं बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं छोटे छोटे, और कई बार क्या होते हैं ये काले भी हो जाते हैं। तो आप इसको कैसे स्टोर करके रख सकते हैं, आप इसमें अगर सिल्का जेल आता है वो भी डाल सकते हैं। अब मेरे पास अभी नहीं है तो हम यहाँ पर सिल्वर कॉयल डाल रहे हैं। अगर आपके पास सिल्वर कॉयल भी नहीं है तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हल्का सा इसको तवा पर एकदम गर्म करके रख सकते हैं, या तो आप इसमें थोड़ा सा चावल भी इस तरह से डाल सकते हैं और इस तरह से हिला दीजिए, इसके अंदर चला जाएगा। उसके बाद आप देखिएगा जो बरी में आपको कीड़े वगैरह लग जाते हैं या तो काले हो जाते हैं वो बिल्कुल नहीं होंगे। आप इस तरह से कितने दिन भी आप रख सकते हैं, महीने दो महीने इस तरह से बहुत आसानी से रख सकते हैं। तो मेरा अगला टिप्स है इस तरह को थैले को लेकर है। तो देखिए हम जब भी कोई सामान वगैरह मंगाते हैं, कपड़े लाते हैं, तो इस तरह से थैले मिलते हैं। तो यहाँ पे मैं ली हूँ एक बैंगल, और इस तरह से आप क्या कीजिए, कोई पेन से यहाँ पर निशान लगा लीजिए, यहाँ पर कोई चीज़ भी ले सकते हैं और इस तरह से निशान लगा लीजिए। और हम यहाँ सीजर की मदद से इसे क्या करेंगे, इसको कट कर लेंगे। तो ये देखिए हम इसको इस तरह से गोल शेप में इसे काट लिए हैं। अब हम इसको क्या करेंगे, आपके पास जहाँ पर हैंग करने का जगह वहाँ पर इसको हैंग कर दीजिए। इस तरह से देखिए हम हैंग कर दिए हैं। अब देखिए हमारे पास बहुत सारा पॉलीथीन होता है, सब्जी लाते हैं, किचन का सामान मंगाते हैं, तो बहुत सारा हमारे पास पॉलीथीन होता है। तो आप क्या कीजिए, इसमें सारा पॉलीथीन को इसमें डाल दीजिए। इस तरह से देखिए मैं इसमें डाल दी हूँ। और जब भी हमें यूज करना होगा तो हम क्या करेंगे, नीचे से इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए कितने आसानी से निकल भी रहा है और इसमें हमें कोई परेशानी भी नहीं है। एक बार हम इसमें भर कर रख देंगे और इस तरह से हम निकालते जाएंगे। तो ये देखने देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है और इससे क्या होंगे, इससे पता भी नहीं चलेंगे हमने इसमें पॉलीथीन रखे हैं। और इस तरह से आप बनाकर इसे यूज कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी यूजफुल टिप्स है। तो बढ़ते हैं अगले टिप्स को। मेरा अगला टिप्स है इस तरह से मास्क को लेकर है। तो देखिए ज़्यादातर हम इसको कोरोना के टाइम में इसे यूज किए थे और अभी देखिए कोरोना नहीं तो कोई मास्क का कोई यूज नहीं है। तो इस तरह से पड़ा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर से चाहें तो सिलाई तोड़ सकते हैं, नहीं चाहते हैं तो कोई बात नहीं, ऐसे भी इसको बना सकते हैं। और हमें क्या करना है, बीच से इस तरह से फोल्ड कर लेना है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से सिलाई लगाना है दोनों साइड से। तो आप चाहें तो इसको मशीन पर भी सिल सकते हैं या तो फिर आप इस तरह से सुई धागे से भी इसको सिल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हम सुई धागे से इसको सिल लिए हैं। अब हम इसको क्या करना है, इसको पलट लेते हैं।
तो इस तरह से देखिए पलट लिए हैं और ये छोटा सा एक थैली बन गया है। इस तरह से देखिए जो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो आप इस तरह से छोटा सा बना लीजिए। अब हम इसमें रखने वाले हैं कॉइन। तो देखिए हमारे पास बहुत सारे सिक्के हो गए हैं। तो ये सिक्के कई बार क्या होता है, हम इधर उधर रख देते हैं और समय पे ढूंढते हैं तो ये मिलता नहीं है। तो आप इस तरह से बना लीजिए और इसके अंदर डाल दीजिए। इस तरह से रखने से क्या होगा, एक तो सारे सिक्के एक जगह रहेंगे और जब भी हमें ज़रूरत पड़ेगा तो हम बहुत आसानी से इसे निकाल लेंगे और फिर चाहे तो इसमें हम रख भी सकते हैं। तो ज़्यादातर हमें सिक्के की ज़रूरत सब्ज़ी लाने में पड़ता है या तो फिर कहीं पर जाते हैं ऑटो ऑटो पे तो हमें इस तरह से हमें इसका ज़रूरत पड़ता है। आप इसको कहीं हैंग कर दीजिए, इस तरह से हैंग कर दीजिए तो ये क्या होंगे, हमें बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो ये भी काफ़ी यूजफुल टिप्स था, आप लोग को पसंद आया होगा। तो मेरा अगला टिप्स है दूध को लेकर। तो देखिए जब भी हम दूध को उबालते हैं तो कई बार क्या होता है, दूध इस तरह से ऊपर आके गिरने लगता है। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इस तरह से कप को डाल सकते हैं या तो आप यहाँ पे छोटा सा कटोरी डाल सकते हैं, गिलास को भी डाल सकते हैं। और डालने के बाद देखिए दूध क्या होगा, नीचे इस तरह से धीरे धीरे ये चला गया। उसके बाद क्या होगा, दीदी इस दूध इस तरह से देखिए उबल रहा है, इस तरह से उबलते रहेगा और दूध है जो बिल्कुल नहीं गिरेगा। तो आप इस तरह से इसमें डालकर दूध को अच्छी तरह से उबाल सकते हैं। तो आशा करते हैं आज का सारा टिप्स आप लोग को पसंद आया होगा। पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा वीडियो कैसा लगा।